hello everyone, ये आज मैं आप लोगों को दिखाती हूँ बायोटिक का हर्बल कलर। तो देखिए, जैसे कई कस्टमर आपके सैलून में ऐसे आते हैं जिनको केमिकल सूट नहीं करता है, कई ऐसे कलर हैं जो नहीं सूट करते, मैं नाम नहीं बताऊँ लूँगी, बट बहुत से कलर ऐसे हैं जो ईचिंग करते हैं क्लाइंट को। तो ये काफ़ी अच्छा है, बहुत रीजनेबल था बायोटिक का कलर, तो मैंने सोचा इससे मैं आप लोगों को आज टचअप करना दिखाती हूँ। तो ये बायोटिक का चार नंबर है, इसमें सारे शेड आते हैं, इसमें तीन नंबर भी आता है, इसमें दो नंबर भी आता है, इसमें सारे शेड आते हैं। तो ये चार नंबर नेचुरल ब्राउन में आता है, तो इसलिए मेरे को उनको परमानेंट करना था, तो इसलिए मैं आज आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये देखिए, जब भी आप कलर आप मिक्सिंग करते हैं और ब्लैक कलर करना होता है, तो जब भी होता है, देखिए ट्यूब में तो डेवलपर आता ही है, अगर आप बड़ा भी ख़रीदोगे तो ट्वेंटी परसेंट डेवलपर इसका ख़रीदें, क्योंकि जो डार्क कलर को टचअप करने के लिए होता है उसमें आप ट्वेंटी परसेंट डेवलपर का ही यूज़ करें, थर्टी या फोर्टी का बिल्कुल भी नहीं। तो देखिए आधी ट्यूब मैंने आ, कलर की ली है, ये देखिए इस तरीके से, और आधी ही हमने डेवलपर के लिए है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना है, जब भी आपने कलर का मिक्स करना है तो बराबर बराबर उसमें आपको कलर को मिक्स करना है। तो ये देखिए दोनों को बराबर बराबर मिक्स करने के बाद ये देखिए मेरे क्लाइंट के काफ़ी ग्रे हेयर हो रखे थे, तो मैंने आज इनका कलर, इनके काफ़ी बहुत बहुत थिन हेयर थे इनके, काफ़ी हल्के थे, तो इसलिए उनको बहुत ज़्यादा था कि मेरे को परमानेंट काले भी कराने हैं और नुकसान भी ना हो। तो ये मैंने बायोटिक का कलर इनको किया, तो मैंने अच्छे तरीके से कलर को पहले मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मेरा हर कलर का लगाने का प्रोसीजर सेम होता है। पहले आप आगे से कलर को टचअप करें। देखिए आप अगर आप सैलून के लोग अगर मेरी वीडियो देखते हैं तो हमेशा इन चीज़ों का ध्यान रखें कि आप कोई भी काम करें बिल्कुल तरीके से करें, तसल्ली से करें और बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से काम करें, तो आपका काम बहुत अच्छा होगा। तो देखिए मेरा जो तरीका है, मैं आप लोगों को मतलब आप कभी करके देखना, आपको एक भी बालों में कभी भी आपका एक ग्रे हेयर नहीं रहेगा जिस तरीके से हम कलर लगाते हैं। तो ये देखिए मैंने पहले पूरा पोनी बना के, जैसे पोनी करते हैं इस तरीके से पूरे बालों को पकड़ के मैंने पूरे बालों को कवर कर लिया, आगे से लेके पीछे तक अच्छे तरीके से हमें कवर करना है बालों को। उसके बाद हम सेंटर पार्टिंग करते हैं, जैसे कि मैं आप लोगों को वीडियो में दिखा पा रही हूँ। तो इस तरीके से सेंटर पार्टिंग आपको करनी है। और सेंटर पार्टिंग जब आपने करनी है तो देखिए कलर को दोनों साइड आपने लगाना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक साइड, आपका ब्रश दोनों साइड चलना चाहिए, जहां आप लगा चुके हो वहां भी। और देखिए जहां आपको लगता है कि बाल बहुत छोटे हैं तो दोनों तरफ कलर लगाने के बाद अपने ब्रश को इस तरीके से ऐसे घुमाएं कि बिल्कुल जो एक रुआ भी हो ना बाल के अंदर, अगर टूटा हुआ बाल भी है वो भी अच्छे तरीके से कलर हो।
तो ये देखिए मैंने पूरे एक एक पार्टिंग लेके, और देखिए आप अपने ब्रश का इस तरीके से ब्रश का यूज़ करें जिस, जिसमें कि टेल होती है, पूंछ बनी होती है, तो आपको एक्स्ट्रा टेल कोम या किसी तरह का ब्रश लेने की या कोई भी कोम लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप उसी ब्रश से बहुत अच्छे से कलर को अप्लाई कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने बहुत अच्छे तरीके से कलर लगाया। पूरे बालों में आपको कवर को, कलर को कवर करना है। और देखिए कलर का तरीका आपको पता होना चाहिए। आप कोई भी कलर आप इस तरीके से कर सकते हैं, टचअप कोई भी कलर का टचअप आप इस तरीके से कर सकते हैं। लगाने का तरीका सेम होता है, ऐसा नहीं है कि आप कोई और कलर अगर करते हैं। हाँ, अगर आप कोई फैशन शेड करते हैं, स्ट्रिक्स करते हैं, उनका तरीका अलग होता है, पर टचअप आप किसी भी कलर का करेंगे सेम प्रोसीजर होगा। और जब भी आप टचअप करते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपने 20% डेवलपर के साथ ही मिक्स करना है। जब भी आपने डार्क कलर पे आप जाते हैं तो हमेशा 20 वॉल्यूम के साथ आप कलर को मिक्सिंग करें। कभी भी 30 या 40 के साथ, 30-40 का यूज़ जो होता है वो हमेशा ग्लोबल या हाईलाइट वगैरह के लिए यूज़ होता है या लाइट शेड के लिए यूज़ होता है। कभी भी बेसिक कलर के लिए 30 या 40 का यूज़ नहीं होता। तो देखिए इस तरीके से आपको पूरे बालों पे मैंने कलर किया है। और देखिए मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आप लोगों के कमेंट के कमेंट देख के मैं उस हिसाब से वीडियो बना पाऊँ। अभी मुझे लास्ट टाइम एक कमेंट आया था कि मैम आप लाइव आइए, तो देखिए मैं धीरे धीरे चीज़ें स्टार्ट करूँगी। मैं थोड़ा सैलून में बिज़ी होती हूँ तो मेरे पास इतना टाइम नहीं हो पाता। और ये चीज़ें भी जो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, ये मैं इसलिए दिखाती हूँ, मैं जो सैलून में अपने कस्टमर का काम कर रही होती हूँ तो मुझे लगता है ये मैंने वीडियो नहीं डाली है या इस कलर की मैंने वीडियो नहीं डाली है, तो मैं आप लोगों को मैं दिखाऊँ। ये बायोटिक का जो कलर था ये बहुत ही अच्छा कलर है। ऐसा नहीं कि मैं कोई इसका रिव्यू दे रही हूँ आप लोगों को, नहीं, आप खुद भी यूज़ करके देखिए, बहुत रीजनेबल है और बहुत ही अच्छा कलर है। तो ये देखिए जब आप पूरे बालों पे आपने दोनों साइड कलर कर लिया तो जब पीछे से आप कलर स्टार्ट करोगे तो वही जो सेंटर पार्टिंग थी उसी को आपको पीछे तक लेके जाना है। और इस तरीके से आपको टेल से एक एक बाल चेक करना है कि अच्छे तरीके से कलर हुआ है ना। ये देखिए अब ये देखिए मैं कलर लगा चुकी हूँ। कलर लगने के बाद ये देखिए अब जब कलर आप लगाते हैं तो देखिए मिक्स ज़रूर आपको करना है, हल्की हल्की मसाज ज़रूर करनी है। इससे क्या होगा कि देखिए आपने अपना कलर तो अच्छा लगाया ही है, साथ में अगर आप अच्छी सी मसाज के साथ आप करोगे तो इससे क्या होगा, क्लाइंट को जो ईचिंग होती है या किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है वो भी नहीं होगी। बहुत अच्छे से कलर एक एक बाल में लगेगा। और उसके बाद आपको दोबारा से ब्रश लेके एक बार और आगे से लगाना है। और देखिए ये हम इसलिए लगाते हैं कि क्योंकि देखिए जब भी आप फेस क्लीन करते हो तो सबसे पहले आपके आगे से ही बाल हट, कलर हटता है, तो इसलिए कलर हमेशा दोबारा एक बार ज़रूर आगे से लगाने के बाद आप टचअप करें।
तो ये देखिए पूरा कलर मेरा पूरा हो चुका है। इसके बाद हम इसको छोड़ देंगे और हर कलर के ऊपर मेंशन किया होता है कि इसको कितनी देर आपने रखना है। तो ये देखिए जब आप कलर वॉश करते हैं तो देखिए बहुत काम की चीज़ है। जब आपने कलर लगाना है हल्का सा पानी डाल के कलर लगे हुए कलर को ही आपको मसाज करते हुए हटाना है। आप कभी भी देखेंगे आप वैसे हटाएंगे तो इतना क्लीन नहीं होगा, पर आप कलर को आप मसाज करते हुए आप हटाएंगे तो जो लाइन होती है वो भी नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने अच्छे से शैम्पू कर दिया है बालों को। शैम्पू करने के बाद देखिए अब ये फाइनली हमारे परमानेंट कलर हो चुके हैं बालों में और कितना अच्छा कलर हुआ है, बिल्कुल नेचुरल शेड आया, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए फाइनली हमारा कलर हो चुका है। अब आप लोग मुझे बताइएगा नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक के ऊपर डालूं, और प्लीज़ अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। Thank you so much.